KCN में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद।
मोदी सरकार की किसानों को असली सौगात है पीठ पर लाठी और पेट पर लात। ये एक कटु सत्य बन गया है। मोदी सरकार के इन नौ वर्षों को किसान विरोधी, कपटी और क्रूरता के काल से जाना जाएगा। कल देर शाम शेखी बघारते हुए मोदी मंत्रिमंडल ने रबी फसलों के लिए एमएसपी की घोषणा कर दी। पर तीन कड़वी सच्चाई आपके सामने हम रखने के लिए आज आए। पहली, किसान की फसल हिंदुस्तान में एमएसपी पर खरीदी ही नहीं जाती। दूसरी, किसान को लागत पर जमा 50 प्रतिशत मुनाफा मिलने का कोई नामो निशान नहीं। और तीसरी, मोदी सरकार की हर नीति और कदम, उनका डीएनए ही किसान विरोधी। किसान सम्मान निधि में से अब दो करोड़ किसानों का नाम ही काट दिया। पिछले नौ सालों में पच्चीस हजार रुपया प्रति हेक्टेयर, हमने बार बार वो आपको डेटे डेटा दिया है, पच्चीस हजार रुपया प्रति हेक्टेयर किसान की फसल की कीमत, उत्पाद की लागत बढ़ा दी। बाद में कहा छह हजार रुपया देंगे प्रति किसान, नॉट प्रति हेक्टेयर। अप्रैल जुलाई 2022 में ग्यारहवीं किश्त दी किसान सम्मान निधि की, उसमें थे 10 करोड़ पैंतालीस लाख उनसठ हजार किसान। बारहवीं किश्त दी अगस्त नवंबर 2022 में, उसमें किसानों की संख्या कम होकर हो गई आठ करोड़ बयालीस लाख चौदह हजार। यानी ग्यारहवीं और बारहवीं किश्त के बीच में दो करोड़ तीन लाख पैंतालीस हजार किसान ही खत्म हो गए। This must be the only unique country in the world where in a period of six months, two crore three lakh people have stopped doing agriculture as per Modi government. They have ceased to be farmers. This must be one of the most unique examples. तो सारे किसान अब कहां चले गए? इस बात का जवाब कोई नहीं देता।